गोगी गैं के बद्माश तिल्लू को मार रहे थे तो वही पर दिल्ली के तेन बड़े गैंक्टर भी थे मौजोद जब पलीस वाले जा रहे थे तो भी बद्माश नहीं रुके चादर हटा कर तिल्लू के शरीर पर किये वर तेलू ताजपुरिया ने भी नहीं सोचा होगा कि जिस गोगी को उसने कोर्ट रूम में मरवाया था उस गोगी के गुर्गे उसे देंगे ऐसी सजा हमलावर जब हमला कर रहे थे तब जेल के सुरक्षा में तैनात तमिल नाड़ू आमस्ट पुलीस के जमान लोकल पुलीस और जेल प्रशाशन सामने खड़ा मोग दर्शक बना हुआ था टिल्लो को मारने के लिए गोगी गैंग के बदमाशों ने एक साल आठ महीने तक किया इंतजार तिहार जेल गैंग वार में मारे गए टिल्लो ताजपुरिया या फिर निरज बवाना ने भी कभी नहीं सोचा होगा कि गोगी गैंग के बदमाश अपने गुरू जितेंदर गोगी की हत्या का बदला लेने के लिए इस कदर पागल है कि टेलो ताजपुरिया को इतनी बेरहम मौत देंगे क्योंकि कहा जा रहा है कि अभी तक जितनी भी गैंग वार इस तरह की हुई है उसमें टेलो की हत्या सबसे जादा निरसंस थी और अब से पहले इस तरह किसी भी गैंग्टर को जेल के अंदर नहीं मारा गया होगा हलांकि गोगी गैंग के बदमाशों ने इस बात का अईलान तभी कर दिया था जब गोगी की हत्या होई थी कि वो टेलो से ऐसा बदला लेंगे कि लोग भूलेंगे नहीं और ऐसा हुआ भी जिस वक्त गैंग्टर टेलो की बदमाश हत्या कर रहे थे कहा जा रहा है कि वो इतने ज़्यादा वैशी बन गये थे कि कोई बचाने तक नहीं आया जबकि दिल्ली के ही तीन बड़े गैंग्टर उस वक्त वहीं पर थे वो चाते तो टेलो की जान बचा सकते थे लेकिन उन तीनों खतर नाग गैंग्टरों के बेहिम्मत नहीं हुई कि वो टेलो टाजपुरिया की जान बचा ले टेलो हत्याकांड में जो अब खुलासा हुआ है वो और भी ज्यादा चोकाने वाला है और धराने वाला भी जिसके बाद तेहाड में और सुरक्षा बेवस्ता चाक चौबंद करती गई है तो वीडियो के अन तक बने रहेगा नमस्कार आप देख रही है बेडियेफ ने उच तो आईए इस वीडियो के शुरुआत करते हैं गैंक्टर टिल्लू ताजपुरिया की मंगलबार यानी की दो मई को तिहाड जेल में गैंगवार में हत्या हुई सोचरा मिलने के बाद दिल्ली पुलीस की स्पेसल सेल की कई टीमे जाच के लिए दिल्ली के तिहाड जेल महुँची स्पेशल सेल के सूत्रों ने बताया कि गोगी गैंग के चार बदमाशों ने जेल के अंदर पुलीस जेल प्रशाचन के सामने टिल्लू को मारा 90 से जादा बार नुकेले हतियार से टिल्लू पर हमला किया गया कहा जा रहा है कि हमलावर जब हमला करते करते एकदम से ठक गए तब जाकर टिल्लू को छोड़ा जेल प्रशाचन जब टिल्लू के शरीर को चादर से ढख कर ले जाने लगा तब भी टिल्लू पर हमला किया किया जब उस पर हमला किया जा रहा था उसके सामने तीन कुख्याद गैंग्टर सोनू दरियापुर, प्रदेप सोलंकी और मंजीत महाल वहीं पर मौजोद थे ये तीनों कुख्याद गैंग्टर कहे जाते हैं लेकिन ये तीनों भी उसे बचाने के हिम्मत नहीं जुटा पाए पुलिस के मताबिक टिल्लो ताजपुरिया के शरीर को बोरी तना से लोहे की ग्रिल से बनाए गए सुवे से गोदा गया इस मामले में धाना हरीनगर में आईपीसी की धारा 302, 307 और 34 के तहत कानूनी कारिवाई शुरू करती गई है जेल अधिकारियों के मताबिक टिल्लो ताजपुरिया हाई सिक्योर्टी वार्ड के ग्राउंड फ्लोर पर बन था टिल्लो पर गोगी गैंग से जुड़े चार कैदी दीपक, योगेश, राजेश और रियाज खान ने उसी वार्ड में हमला किया योगेश और फटुंडा और दीपक और फटीतर ने वार्ड की लोहे की ग्रिल को तोड़ कर टिल्लो ताजपुरिया पर हमला किया था गोगी गैंग के इन बदमाशों को फर्स्ट फ्लोर के हाई सिक्योर्टी वार्ड में रखा गया था उन्होंने सुरक्षा ग्रिल को काटा और बेट सीट का इस्तेमाल करते हुए ग्राउंड फोर पर कोट गए हलागे तिल्लो ताजपुरिया के हद्या के बार उसका अंटियम संसकार भी हो चुका है लेकिन इस गैंकवार के चर्चा अब नैशनल लेबल की खबर बन चुकी है कि आए दिन दिल्ली के तिहार जेल में जिसे अति सुरक्षित जेल कहा जाता है वहाँ पर इस तरह की घटनाएं लगादार देखने को मिल रही है तो सुरक्षा बैवस्ता पर भी सवाल खड़े होना लाजमी है